का परीक्षण करने के लिए एक गहरा खाई तैयार की गई है। यह परीक्षण थार के प्रदर्शन का मूल्यांकन करने का एक महत्वपूर्ण कदम है। इसके अलावा दरवाजे की मजबूती का परीक्षण भी किया गया है। यह सुनिश्चित करना आवश्यक है कि दरवाज़ा सही तरीके से बंद हो और अत्यधिक मजबूत हो। अगले चरण में ऑफरोडिंग टेस्ट का आयोजन किया जाएगा। यह परीक्षण यह देखने का अवसर प्रदान करेगा कि थार ऊंचाई पर चढ़ने में सक्षम है या नहीं। इसके साथ ही गाड़ी के टायर के फटने की स्थिति में क्या करना चाहिए, इस पर चर्चा की गई है। यह जानना जरूरी है कि ऐसी स्थिति को कैसे संभालना है। गाड़ी की स्थिति और उसके स्क्रैच के बारे में भी जानकारी प्रदान की गई है। गाड़ी की उचित देखभाल और मरम्मत पर ध्यान देना अत्यंत आवश्यक है। इस संदर्भ में गाड़ी के दुर्घटनाग्रस्त होने पर प्राथमिक चिकित्सा की प्रक्रिया पर जोर दिया गया है। सही समय पर उचित मदद प्रदान करना जरूरी है। इसके अलावा कार के अंदर बैठने की क्षमता पर चर्चा की गई है, जिसमें यह बताया गया है कि कितने लोग आराम से बैठ सकते हैं। पानी में कार की स्थिति की जांच भी की जाती है, जहां यह देखा जाता है कि क्या कार पानी में चल सकती है। अंत में वीडियो में एक मज़ेदार मोड़ आता है, जब कार की स्थिति को लेकर हल्के फुल्के मजाक किए जाते हैं और कुछ तकनीकी समस्याओं का सामना किया जाता है।